हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, हमने हड़प्पा सभ्यता या फिर सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित संपूर्ण जानकारी पहले वाले वीडियोज़ में देख ली है और सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित हमने महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तरों के बारे में भी पढ़ा है। अब देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर है उसका भाग फोर। तो देखिए पढ़ते हम सिंधु घाटी सभ्यता के प्रश्न और उत्तरों के बारे में। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, क्वेश्चन है हड़प्पा सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता के मकान कैसे स्तंभों से बने हैं? मकानों के निर्माण में वर्गाकार चतुर्भुजाकार स्तंभों का प्रयोग किया गया है या फिर मकानों के निर्माण में गोलाकार आयताकार स्तंभों का प्रयोग किया गया है? तो देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता के जो मकान है वो वर्गाकार चतुर्भुजाकार स्तंभों का प्रयोग किया गया है। तो सिंधु घाटी सभ्यता के मकानों में वर्गाकार चतुर्भुजाकार स्तंभों का प्रयोग किया गया है। सिंधु काल में कौन सा जानवर पालतू नहीं था? गाय या फिर बैल? तो सिंधु काल में गाय है वह पालतू जानवर नहीं था। अगला क्वेश्चन है, कौन सी सभ्यता के लोगों ने सबसे पहले निर्माण करना प्रारंभ किया था? सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने या फिर वैदिक सभ्यता के लोगों ने? तो वो होगा सिंधु घाटी के, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने सबसे पहले निर्माण करना प्रारंभ किया था। क्वेश्चन है, पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी के लोग माप और बाट से परिचित थे। ये खोज कहाँ पर हुई? कालीबंगा में, लोथल में या फिर राखी गढ़ी में? तो ये खोज हुई थी लोथल में। अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के लोगों की महत्वपूर्ण रचना किसकी मूर्ति थी? नृत्य करती हुई बालिका की, नृत्य करते हुए मोर की या फिर मिट्टी से बने खिलौने की? तो इसमें आएगा सिंधु सभ्यता के लोगों की महत्वपूर्ण रचना वो है नृत्य करती हुई बालिका। सिंधु सभ्यता के लोगों का मनोरंजन का प्रमुख साधन क्या था? मनोरंजन का प्रमुख साधन क्या था, अर्थात प्रमुख खेल क्या था इनका? वह है पशुओं का आवास में लड़ाना, पासा खेलना या फिर शिकार खेलना। शिकार खेलना या फिर शिकार करना, तो वह वो था पासा खेलना। तो सिंधु सभ्यता के लोगों का मनोरंजन का प्रमुख साधन है वह था पासा खेलना। अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के पतन का प्रमुख कारण क्या था?
बाढ़, विदेशी आक्रमण या फिर आपस में लड़ना। तो सिंधु सभ्यता के पतन के कारणों में कोई निश्चित कारण अभी तक पता नहीं चला है। फिर भी जितने भी कारण है, विदेशी आक्रमण है, आपस में लड़ना है, बाढ़ है, इन सब में बाढ़ है उसको महत्वपूर्ण कारण माना गया है सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का। अगला क्वेश्चन है, मेसोपोटामिया में प्रयुक्त मेलुहा शब्द का अर्थ क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, वैदिक सभ्यता। तो मेसोपोटामिया में प्रयुक्त मेलुहा शब्द वह सिंधु घाटी सभ्यता के लिए आया है। हड़प्पा सभ्यता का शासन किसके हाथों में था? वणिक वर्ग के हाथों में, श्रमिक वर्ग के हाथों में या फिर कृषक वर्ग के हाथों में? तो हड़प्पा सभ्यता का शासन है वह वणिक वर्ग के हाथों में था। धान के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो धान के साक्ष्य वो कालीबंगा तथा हड़प्पा से मिले हैं या फिर रंगपुर या लोथल से मिले हैं या फिर बनावली या और सुत कोटड़ा से मिले हैं। तो धान के साक्ष्य वो रंगपुर एवं लोथल से मिले हैं। सर्वप्रथम धान के साक्ष्य कहाँ से मिले? सबसे पहले चन्हुदड़ो से, सोरतुगई से या फिर लोथल से? तो सर्वप्रथम धान के साक्ष्य लोथल से प्राप्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, मेसोपोटामिया के क्षेत्र अक्काड के शासक सरगोन का अभिलेख के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता का काल क्या माना गया है? वो है आपका 3250 से 2750 ईसा पूर्व। अगला क्वेश्चन है, सरगोन के अभिलेख में किन तीन शब्दों का उल्लेख किया गया है? तो सरगोन के अभिलेख में कौन से तीन शब्दों का उल्लेख किया गया है? दिलकन, मोकन और मेलुहा। अगला क्वेश्चन है, सरगोन के अभिलेख में नाविकों का देश किसे कहा गया है? तो सरगोन के अभिलेख में नाविकों का देश किसे कहा गया है? मेलुहा को। अगला क्वेश्चन है, सॉरी ये क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट हो गया, देख लीजिएगा आप। सरगोन के अभिलेख में नाविकों का देश किसे कहा गया है? वो है आपका मेलुहा को। और सरगोन के अभिलेख में उगते हुए सूर्य का देश किसे कहा गया है? सरगोन के अभिलेख में उगते हुए सूर्य का देश किसे कहा गया है? बहरीन को। कौन से अभिलेख से पता चलता है कि बंदरगाहों के किनारे बस्तियां बसाई गई थी? तो सरगोन के अभिलेख से पता चलता है कि बंदरगाहों के किनारे बस्तियां बसाई गई थी। सिंधु घाटी सभ्यता का नगर मोहनजोदड़ो किस नदी पर स्थित है? सिंधु घाटी सभ्यता का नगर मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के तट पर स्थित है। हड़प्पाई स्थल हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? रावी नदी। अगला क्वेश्चन है, रोपड़ नामक नगर किस नदी के किनारे स्थित है? सतलज। मांडा नामक नगर किस नदी पर स्थित है? तो मांडा नामक सैंधव स्थल है, ये किस नदी पर स्थित है? चिनाब नदी पर। कालीबंगा किस नदी के तट पर स्थित है? घग्गर। हड़प्पाई स्थल लोथल किस नदी के किनारे पर स्थित है? भोगवा नदी। सुतका गेंडोर नामक स्थल किस नदी के तट पर स्थित है? दास्क नदी। सुतका गेंडोर है वो दास्क नदी के तट पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, बालाकोट सैंधव स्थल किस नदी के तट पर स्थित है? विंदार नदी। सोतका कोह स्थल किस नदी के किनारे पर स्थित है? सादीकोर नदी। अगला क्वेश्चन है, आलमगीर हड़प्पाई स्थल किस नदी पर स्थित है? हिंडन नदी। तो आलमगीर नामक एक हड़प्पाई स्थल है, वह हिंडन नदी के तट पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, रंगपुर स्थल किस नदी के तट पर स्थित है? मादर नदी। अगला क्वेश्चन है, कोट दीजी संधव प्रदेश किस नदी के तट पर स्थित था? सिंधु नदी। कोट दीजी सिंधु नदी तट पर स्थित था। अगला क्वेश्चन है, बनवाली नामक हड़प्पाई नगर किस नदी के किनारे स्थित था? वह आपकी प्राचीन सरस्वती। चन्हुदड़ो किस नदी के तट पर स्थित है? वह है आपका सिंधु नदी। तो चन्हुदड़ो है वो सिंधु नदी के तट पर स्थित है। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने सिंधु घाटी सभ्यता संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में पढ़ा है और इसी के साथ सिंधु घाटी सभ्यता का चैप्टर हमारा खत्म होता है और आगे हम पढ़ेंगे वैदिक काल के बारे में। तो आधे ऐतिहासिक काल हम पढ़ रहे थे। आधे ऐतिहासिक काल में हमने सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता को पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे वैदिक काल को। तो वैदिक काल को पढ़ने के लिए आपको हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।